बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम यहाँ पर डिफरेंस देखेंगे मैसेंजर rRNA, ट्रांसफ़र rRNA और राइबोसोमल rRNA का। यहाँ पर उनके मेन पॉइंट्स और साथ साथ ही उनके जो है वो आगे आगे उनके पॉइंट्स जो पॉस्टुलेट्स हैं वो। तो सबसे पहले डेफिनेशन की तरफ बढ़ते हैं। The type of RNA that takes genetic message from nucleus, यानी कि ये न्यूक्लियस होगा सेल का, उसको लेकर जाता है। ये एक पूरा सेल है, ये उसका न्यूक्लियस है, ये राइबोसोम है, न्यूक्लियस टूवर्ड्स राइबोसोम, ठीक है, उसे कहा जाता है mRNA. ट्रांसफ़र rRNA क्या होता है? जो स्मॉलेस्ट टाइप होती है rRNA की, जो कि ट्रांसफ़र करता है अमाइनो एसिड्स को to the site where peptidyl chain are being synthesized, ठीक है, जहाँ पर यानी कि राइबोसोम के अंदर ही होनी होती है पेप्टाइडल चेन। तो ये जो ट्रांसफ़र rRNA होते हैं, ये टी आर यानी कि ये जो अमाइनो एसिड्स के यूनिट होते हैं उसे वहाँ तक लेके जाते हैं राइबोसोम तक। और राइबोसोमल rRNA क्या होते हैं? ये rRNA होते हैं the major form of RNA, यानी कि सबसे ज़्यादा rRNA की ज़्यादातर परसेंटेज कवर भी इसी ने की हुई है। Act as platform for the synthesis of peptide chain is called rRNA, यानी कि ये पैगाम लेके जाएगा कि भाई इस तरह इस तरह प्रोटीन बनानी है, ये सामान लेकर आएगा अमाइनो एसिड यानी कि उसके सब यूनिट्स, और ये वो जगह होगी जहाँ पर सारा काम होना है। तो ऑब्वियसली जो है मेजर फॉर्म क्या होगी, यानी कि ज़्यादा परसेंटेज किसने कवर की होगी, जिस जगह पर बनना है। इसी तरह से इनकी परसेंटेजेस, ये थ्री टू फोर परसेंट है, ये टेन टू ट्वेंटी परसेंट है, ये एट्टी परसेंट है। जिसने पैगाम लेके जाना है वो सबसे कम, सामान लेके आना थोड़ा उससे ज़्यादा। जहाँ पर मेन रिएक्शन होना है, जहाँ पर मेन जो है वो पास्टुलेट फॉर्मेशन होनी है, वो ऑफकोर्स वो सबसे ज़्यादा वेटेज उसी की होगी, मेजर फॉर्म वही होगी, ठीक है। आगे length of mRNA depend upon sign of gene, size of gene as well as protein, यानी कि जीन और प्रोटीन के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है। किस तरह से डिपेंड कर रहा होता है? जीन का एक कोडोन तीन न्यूक्लियोटाइड के बराबर होता है और प्रोटीन का एक अमाइनो एसिड थ्री बेसिस के बराबर होता है। अक्सर क्वेश्चन आ जाता है, वो कहते हैं कि जी हंड्रेड जो है वो अमाइनो एसिड्स है, बेसिस कितनी होगी? थ्री टाइम्स, यानी कि थ्री ये इस तरह से तीन मिलेंगी तो ही एक अमाइनो एसिड बनेगा। तीन छोटे यूनिट मिलेंगे तो एक उससे बड़ा यूनिट मिलेगा, फिर ये बड़े यूनिट जो है मिलके बनाएंगे प्रोटीन। इसी तरह से अगर हम जीन की बात करें तो तीन न्यूक्लियोटाइड मिलेंगे, एक बेस के अंदर वैसे भी एक ही न्यूक्लियोटाइड होता है। अब अगर क्वेश्चन आपको आए कि आपने जो है वो बेसिस फाइंड करनी है, बेसिस फाइंड करनी है तो आप ये वाला फार्मूला लगा लेंगे, basis equal to three amino acid. जितने अमाइनो एसिड होंगे उसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि इसकी जो लेंथ होती है वो कांस्टेंट नहीं होती, वो वेरी करती है। वेरी किस लिहाज से करती है? वेरी लिहाज से करती है कि वो किस कितनी अमाउंट में जो है उसके अंदर अमाइनो एसिड है या कोडोन है, उस लिहाज से, ठीक है। अब यहाँ पर इसकी जो है ये फिक्स होती है, सेवेंटी फाइव टू नाइन्टी न्यूक्लियोटाइड्स होती है इसके अंदर। इसके अंदर जितने न्यूक्लियोटाइड होंगे उसका वन ओवर थ्री जो है वो कोडोन या अमाइनो एसिड होंगे, लेकिन इसके अंदर फिक्स होते हैं seventy five to ninety percent. Twenty types होती हैं कॉमन, यानी कि ट्रांसफर rRNA की कॉमन टाइप्स कितनी है? ट्वेंटी। और अगर वो पूछे कि टाइप्स इसकी ह्यूमन के लिहाज से, ह्यूमन सेल के लिहाज से, तो वो कितनी होंगी? 45 टाइप्स। ये आपने याद रखना है, मिक्स नहीं करना है, ऐसा नहीं करना कि आपने भूल जाना है 20 टाइप्स होती हैं या 40 टाइप्स होती हैं, ये भी होती हैं, ये भी होती हैं, ये कॉमनली होती हैं, बैक्टीरिया होगा, प्लांट होगा, कोई भी, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ होती है फॉर द ह्यूमन सेल। अब यहाँ पर 80% ये बात हो चुकी है, मेजर पोर्शन है, ये भी बात हो चुकी है, 40 टू 50% होता है राइबोसोम का, यानी कि आधा पोर्शन, पूरी एक राइबोसोम है उसका आधे से ज़्यादा पोर्शन जो है वो कवर किया होता है राइबोसोमल rRNA ने, जिसने जो है वो इन दोनों को एज अ प्लेटफॉर्म के तौर पे एक्ट करना है कि आके मिलके वो प्रोटीन की फॉर्मेशन कर दे। अब इसका फंक्शन क्या होगा, इसने टेम्पलेट के तौर पर एक्ट करना होता है, यानी कि जिसके पास मैसेज होगा ऑफकोर्स वो आएगा तो काम होगा, तो इसने एज अ टेम्पलेट यानी कि मेन चीज़ होनी है, इसने आके बताना है ऐसे ऐसे करना है तो ही काम होना है। For the process of translation, translation का कौन सा प्रोसेस होता है? ट्रांसलेशन के अंदर क्या होता है कि, अ, जो जीन होती है उसने फर्दर प्रोटीन के अंदर कन्वर्ट होना होता है, तो इस तरह से उसे कहते हैं ट्रांसलेशन का प्रोसेस। और उसके पास जो होते हैं जेनेटिक, अ, मैसेज होता है, जो ये डीएनए यानी कि न्यूक्लियस में से डीएनए से लेकर आता है राइबोसोम की तरफ कि इस तरह इस तरह से प्रोटीन की फॉर्मेशन करनी है। इसका क्या होता है, ये स्पेसिफिक होता है अपने फंक्शन के अंदर, यानी कि जब हमने प्रोटीन, एक प्रोटीन सिंथेसाइज करवा ली उसके लिए tRNA अलग, अगले के लिए tRNA वो वाला यूज़ नहीं करेंगे, वो एक अलग होगा। तो इसने क्या करना होता है, ट्रांसपोर्ट करने होते हैं अमाइनो एसिड को जहाँ पर पेप्टाइड फॉर्मेशन हो रही है। इसका क्या काम होता है, पहली बात तो ये कि सिमिलर ही होता है, ये अपने फंक्शन के अंदर स्पेसिफिक होता है, लेकिन ये ऐसा स्पेसिफिक नहीं होता, ये सिमिलर होता है बैक्टीरिया से लेकर हायर प्लांट्स और एनिमल्स तक सेम टू सेम चलता है राइबोसोम, ठीक है, क्योंकि राइबोसोम के सब यूनिट सेम रहते हैं, नो डाउट उनकी वेटेज जो है वो कम ज़्यादा हो जाती है, लेकिन राइबोसोमल rRNA सेम रहते हैं। Surface of ribosome, mRNA and tRNA interact to form protein. Simple वही बातें दोबारा दोबारा जो डेफिनेशन के अंदर हो चुकी हैं वो रिपीट हो रही हैं कि इसने एज अ टेम्पलेट एक्ट करना है, इसने आगे मैसेज देना है कि वो ट्रांसलेशन के प्रोसेस के थ्रू जीन को कन्वर्ट करवा दे किसके अंदर, प्रोटीन के अंदर। और, अ, इस तरह से इसने क्या करना होता है, इसने करना होता है ये कि उसने वहाँ से अमाइनो एसिड लेके आने होते हैं, ठीक है, अमाइनो एसिड को लेकर आना होता है, और अमाइनो एसिड ने जब आना है तो वहाँ पर इसका एक स्पेसिफिक होता है, यानी कि हर tRNA हर प्रोटीन के लिए स्पेसिफिक होता है, और इसकी लेंथ कितनी होती है, 75 टू 90 न्यूक्लियोटाइड तक जा सकती है, किसी की 76, किसी की 85 की, इस तरह से चेंज होती रहती है, और ये तकरीबन सिमिलर होता है। और वही वाली बात इसने एज अ प्लेटफॉर्म के तौर पे एक्ट करना होता है, इसने पैगाम लेके आना है, इसने अमाइनो एसिड लेके आना है, इसने प्लेटफॉर्म के तौर पे एक्ट करके जगह के तौर पर, और इसने जो है वो प्रोटीन फॉर्मेशन कर लेनी है। अब इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से है, तीन तीन कोडोन इस तरह, तीन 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 तीन, ठीक है, इसके पास कोडोन होते हैं। इसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, एक तो ये कि ये क्लोवर लीफ की तरह है, उसकी भी इस तरह से तीन जो है वो ब्रांचिंग होती है, एक दो और तीन। यहाँ पर जो है राइबोसोमल रिकॉग्निशन साइट यानी कि rRNA. यहाँ पर एंटी कोडोन है तो ऑफकोर्स कोडोन के साथ ही होगा तो ये mRNA. rRNA के लिए mRNA के लिए एक साइड होगी और एक साइड इसकी एंजाइम के लिए, ठीक है, जिसने आके रिएक्शन को स्पीड अप करना है, जिसकी वजह से रिएक्शन ज़्यादा जल्दी हो जाना है। और अमाइनो एसिड जो है वो tRNA में कहाँ, जाहिर सी बात है इसी ने अमाइनो एसिड लेकर आने हैं तो ही पेप्टाइड फॉर्मेशन होनी है। तो इसके अमाइनो एसिड्स होते हैं थ्री थ्री ब्रांच के ऊपर इस ओ एच के साथ, और ये ए सी सी ये फिक्स होती है, ये तकरीबन फिक्स होती है, ठीक है। और थ्री प्राइम एंड के ऊपर अमाइनो एसिड ने अटैच हो जाना है। अब ये इसका जो है ये लार्जर सब यूनिट है और ये इसका स्मॉलर सब यूनिट है। इन दोनों के अंदर जो है वो राइबोसोमल rRNA इस तरह अलग अलग से, इसके पास भी होती है, इसके पास भी होती है। ऐसा नहीं कि सिर्फ लार्जर के पास होगी स्मॉलर के पास नहीं होगी, दोनों के पास जो है वो अपना अपना राइबोसोमल rRNA होगा। तो ये था इसका एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन कि जिससे आपको पता चल जाएगा कि इसके अंदर कौन कौन सी कितनी वेटेज है, क्या परसेंटेज है, कौन कौन से काम करते हैं। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी, लेकिन अगर फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो ज़रूर पूछिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।